भारत में घूमने के लिए कई जगह हैं, लेकिन हिमाचल का नाम आते ही हिल स्टेशन और बर्फ सबसे पहले दिमाग में आता है। और कहते हैं Himachal Pradesh में फेमस हिल स्टेशनों के साथ साथ ऑफ बीट पहाड़ी जैसी जगहों के लिए भी फेमस है। यहाँ आपको ऐसी कई खूबसूरत जगह देखने को मिल जाएंगी जहाँ लोग कम और जगह साफ सुथरा नज़ारा देखने को मिलेगा। यूं तो हिल स्टेशन घूमने का सभी का मन करता है, लेकिन हमारे दिमाग में सबसे पहले हिमाचल उत्तराखंड की पहाड़ियाँ याद आती हैं। वैसे तो घूमने वालों के लिए दूर पास कुछ नहीं होता, लेकिन किसी के लिए उत्तराखंड के हिल स्टेशन पास पड़ते हैं तो किसी के लिए हिमाचल के। अब ये बात आपसे बेहतर कौन जान सकता है कि आपको कहाँ जाना है, लेकिन कई लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें साफ सुथरी जगहें पसंद आती हैं, पर आजकल हिल स्टेशन ऐसे हो चुके हैं जहां हर तरफ भीड़ और गंदगी मिलेगी। बता दें कि हिमाचल के हिल स्टेशनों की तो Shimla, कुल्लू मनाली जैसी पहाड़ी जगह अब बहुत ज़्यादा लोगों से घिरी रहती है। जहां नज़र घुमाओ वहीं लोग घूमने के शौकीन नज़र आते हैं, लेकिन आप ऐसी जगह की तलाश में हैं जहां भीड़ भाड़ कम हो और गंदगी तो बिल्कुल भी ना हो, तो ऐसी एक दो जगह हम आपको बताते हैं। अगर आपको पता है तो ठीक है, अगर नहीं तो जान लीजिए अगर घूमने के शौकीन हैं। धर्मकोट हिमालय पर्वतमाला के बीच बसा एक आकर्षक हिप्पी गांव है। धर्मशाला और मैक्लोडगंज के करीब स्थित ये हिल स्टेशन देखने में बड़ा ही हसीन लगता है। शांति और लुभावने नज़ारों के तलाश करने वालों के लिए आप यात्री यहाँ घूमने जा सकते हैं। ये ऑफ बीट हिल स्टेशन है जहाँ आपको बेहद ही कम होटल और व्यावसायिक दुकानें देखने को मिलेंगी। यहाँ कुछ ही होम स्टे और छोटे-छोटे कैफे मौजूद हैं। हरे भरे नज़ारों के साथ करसोग भी एक बढ़िया ऑफ बीट प्लेस है। शांति, सुकून और जहाँ गंदगी ना हो ऐसी जगह की तलाश में है तो ये जगह आपके लिए बेस्ट साबित हो सकती है। कारसोग घाटी Himachal Pradesh के सबसे अच्छे हिल स्टेशनों में से एक है। ठहरने के लिए आपको यहाँ कई होटल, खाने के लिए कई दुकानें देखने को मिल जाएंगी, जो कि आम बात है। लेकिन भीड़ का तो यहाँ नामो निशान तक नहीं और घूमने के लिए सबसे अच्छा समय मई और सितंबर के बीच में है। अगर मन है और घूमने के शौकीन हैं तो इस बार निकल जाइए।